Hello,tit viennent! Hello,strents,how on! अबिद करता हूँ कि आप सब लोग भूँद् कुछच और बहुष सवस्त होगी े । आज हूमारा टॉपिक है यह मैंनेटमेट्मेंट्ट इंफर्मेशन सिस्टम जो की है हमारा बीकी सिक्सैक्सर के रिये और इस्ववेट आज हमार जो topic है वो है डिफ्रेंस बेन manual and computer based information system इस्ववेट से पहले जो है वो हमने enterprise management system इसे पहले यूटूब पर हमने अल्रीड मतलब complete किया इस्ववेट उसी कही sequence में आज मारा management system में बीर की से समीसर में हमार जो topic है वो है डिफ्रेंस बेन बहुत इंपोरेंट टॉपिक है यह आपके एक्जाम में हर बाद पूछा जा रहा है तो यह इंपोरेंट है इसको आपको चीज़े समझना है ठीक है समट आई इस बचिए हमने कहा है कि हमने एक डिफ्रेंस हमें इसमें शो कराना है कि वही मैनुवर के दुआरा हम कोई सिस्टम बनाते हैं और computer system मनाते हैं नो 99 क्या स application क्या रिफ्रेंस है क्या डिष्ट असको भी कोशच करेंगे सब्सक्राइब ईसमें तो स्वेपनेंट थिया Management Response System और दूसरी जर्ट हम ले लिए था Computer Based Information System यानि CBIS और MIS जैनि M से Manual Information मनलब दख कहाई कि जिसको हम जो हम फिटर मनाते हैं जिसमें हम computer का टेखोलोड का यूज नहीं करते हैं जो कि हम जो है paper पे हम उसको हम जो है सारी चीजें हम रोट करते हैं जो हमारा मैनुली क्या राता है तो अब देकेश में क्या है Manual Information Works Without the Health of Computers and Technology अब जो हमारा Manual Information System है वो बिना computer के बिना technology के क्या आपको बताया है कि यह जो है paper पे written format में किया जाता है CVISन की Computer Based Information System uses computer technology to perform its tasks computer technology का हम यूज करते है प्रोपर हमारा एक system होता है CPU, Monitor, HardTex, Keyboard, Mouse जिसके द्वारा हम जो है input करके हम जो है data हम बनाते हैं और computer में हम उसको store करते हैं ठीक है अब बात करते हैं आगे Manual Information System An Inexpensive Method of Performing Operations For Example Calculating Employee Salary Pay Period Entirely on Paper अब देखिए इसमें का है Manual तो हमारा Information System है Inextensive मतलब ये भेगा तो कार नहीं होता लेकिए सबसे बड़ी बादा है time consuming होता जैसे माद लोग आपको कोई एक organization है उसमें हमें इंप्रोड़ाइट की salary हमें मतलब generate करनी है इसमें क्या करना पड़ेगा उसको manually paper पर हमें पूरे employee की salary है salary है जो gross salary है वह हमें लिखने पड़ेगे इसमें लिखा भी है सबको जो पूरी salary है वह हमें paper पर करने पड़ेगी लेकर आप हम बात करें computer based information system की तो ये क्या है ये हमारा expensive है ये हमारा अपनेगा है जाइट से बाद एक computer system लागाना पड़ेगा एक आप रेश्टर लेंग रीट के दौरों में भी difference तो है तो जाइसी बात है computer system expensive है because हम software के use करेंगे hardware के use करेंगे CVS is an expensive method for performing operation for example you need software to calculate payroll, taxes and other deduction automatically तो मतलब suppose that आप इसे मांनो अभी expensive है आप इसमें Excel के use करेंगे guides के आप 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 दे लागे तो हमने Excel के use कर रहे है तो यावर हम एक्सली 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 कर रहे है ठीक है ना तो Excel हमें क्या है software चीह हाट वेर चीहे और ताकि हम उसमें suppose that जो मतलब आमनो कुछ दिन absent हुआ है कुछ दिन absent हुआ है उसमें मतलब half day leave ली तो उन सब को automatically हमने एक software के use किया उसके दोरह हम हम उसको accurate करके हम उसको easily जो है पना लेंगे और accurate बनाएंगे ठीक है तो ये एक difference है आपका अगला जो है manual enforcement system और computer-based enforcement system तीसरा आप defense एक difference manual enforcement system may be slow and inaccurate because it is done by human being कैसे मैंने कि इसे पहले वादी point मैंने अगोग पताया भी slow होता है inaccurate होता है because ये human being के दोवारह जो है ये जड़ने किया आता है register make inti करते सुमें आपसे गलती हो सकती है आपसे गलती हो सकती है ये क्या है मारा inaccurate और जो है slow होता है जाएट सबाद है वही इसको मतलब computer तो करेंगे ये computer में आपने एक लगा दिए उसी formula की जानी आपने पूरी salary सभी उप्राई salary आपने calculate करती जैसे बिए कितने दिना कितने Sunday कितने half day कितने full day कितने government holiday इससे करके आपने पूरे formula को आपने लगा दिया और सभी एक ही मतलब formula से आपने बहुत सारे project की suddenly जो है आपने generate करने easily लेकिन यही कार आप आप मैंब नी करेंगे तो आपको काफी समय देगा और उसमें आपकी आपकी अर्स भी आएंगी CPA is very accurate and provide results faster than the manual yes yes accurate है और results को faster provide राता है rather than manual information system चीक है retrieving information in manual information system is quite a hedging and time-consuming task yes आपको कोई information आपको डे लिए डूट निया तो आपको रेजिसर पंटेंगे आप जो है वह information कहा है आपको नहीं पता भी कौनसी information की space पर है लेकिन आप शुनी क्या है कि searching methods in computers में होते हैं तो उनके द्वारा जो है आपको easily उस information को within minutes या second आप उसको computer से retrieve किरा सकते हैं retrieve information in manual is this quite a hectic and time-consuming task that's why the time-consuming है रजिस्टर में इस उनको दूटना लेकिन data processing and fetching information is fast yes data processing fetching information है वो हमारे computer system में fast गोती easily हम document को search कर सकते है by name by document file name manual information system provides less or no security for information stored yes register आपके चोरी हो चकते है tab हो सकते हैं register आपके जो भी information है information पर्म हो सकती है ठीक है खराब हो सकती है लेकिन computer information system आपको जो है एक ऐसी security प्रवाट कराता है आज ही प्रेट में हम login ID password बनाते हैं कई सारे हम जो है antivirus कर भी उस करते हैं कैसे software ने भी उसके ताकि हम अपने data को secure कर सकते हैं वह सब्धा आपको computer technology प्रवाट कराती है CVS computer-based information system provides full security option like password login IDs ATC2 information stored in जो भी आपकी information उसमें आप log log लाइड रसकते हैं login ID password बना सकते हैं इससे आपकी information को कोई open करके देखना सकें उसका कोई गलत misuse करना सकें ठीका students आगे देखें manual information system is less capable of presenting information in a system in a systematic way yes, अब जायर सी बात में थो computer system है उसमें information को हम एक systematic way में हम generate करते हैं उसका एक तरीका होता है इसका है input, output and process system सारी जो information है वो systematic manner में हमारी चल्ड़ेड होती है उसमें लिखा भी है manual information system is less capable of presenting information in a systematic way मतलब manual information system में आप उस चीज़ों को systematic way में आप जन्रेट नी करते हैं मालो suppose that आपको इस्ट्वेंट प्रिजेंट दिखानी है या employees का performance आपको दिखाना है तो जायर सी बात है आप उस information को है चार्ट में आप उसको प्रिजेंट करेंगे तो यह manually उसको प्रिजेंट करना बहुत हटेंगा और वो accurate भी नहीं हो पाएगा इसके दे इस्ट्वेंट हम क्या करेंगे हम जो एक ग्राफ चार्ट करेंगे जो कि Excel एक ऐसा software है जो आपको यह technology प्रवाइट कराता है देखा भी है इस पहली आप इस्ट्वेंट करेंगे देखने में अच्या लगें अधी आप इसको बना सकते हैं ताकि वो देखने में अच्य लगे और आप इस information को रट्रिप कर सकें as early as possible कि विए अधिविए भी चुट आप लेक्चर दें तो लेक्चर देखते समय इस्टेटे परद यह करें अपने मोबाइल की बैटनेस को बड़ाएं दूसरा आप अपने व्चार को लेंडर स्केप करें तीसरा जो है आपके जो आप विडियो देखते हैं यूटुब तो तीर आपको दिखाई देते हैं उसके पर क्लिक करें उसके बाद जो है यूटूब की वीडियो की क्वालिटी में जाएं वहां पर आप उसको आपको दिखाई दें और इसको देखके आपको नोट्स बना सके और टाइम के अपने सिल्डर उसको कम्प्लीट कर सके ठीके स्वेर्स थैंक यू वेरी मुच